हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, आज मैं आपको कैलेंडर में पार्ट टू लेके आ रहा हूं, ठीक है। इसमें मैं केवल क्वेश्चन कराऊंगा, कंसेप्ट हमने कल बता ही दिया आपको, ठीक है। आज मैं सिर्फ क्वेश्चन कराऊंगा और कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको ध्यान में देनी है, वो मैं वीडियो के बीच में बताऊंगा, ठीक है। इस क्वेश्चन के बाद बताऊंगा। और हमारा वीडियो ये लास्ट तक आप देखते रहिए, ठीक है। यदि आपको कोई डाउट होता है या कोई दिक्कत होती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, या हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए या फेसबुक ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। वहाँ पे आप पोस्ट कर दीजिए, हम आपका आंसर बता देंगे, ठीक है। या कोई दिक्कत होती है तो उसका मैं अगला वीडियो बना दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। और यदि हमारे इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। तो आइए हम देखते हैं कि इस प्रश्न को कैसे किया जाएगा, ठीक है। 5 जून 1988 को कौन सा दिन था, ठीक है। तो आइए देखते हैं 5 जून का कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पे हमने जो बताया था वो, यदि आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारा प्लेलिस्ट में दूसरा जो वीडियो है पार्ट वन, उसको आप जरूर देख लीजिए, तभी आपको ये समझ में आएगा, ठीक है, कि हम कैसे इसको करेंगे, ठीक है। तो आप देखिए 1988 जो है ये रनिंग में है, ठीक है, 5 जून तक का बात कर रहा है, ठीक। तो हम 1988 नहीं लेंगे, 1987 जो कंप्लीट हो गया है उसका पहले ऑड डेज निकालेंगे, ठीक है। तो 1987 तक का हम ऑड डेज निकालेंगे, ठीक है, 1987 इतना हमें कंप्लीट हो गया, तो हम इसका निकालते हैं पहले। तो इसको हम तोड़ेंगे, कैसे तोड़ेंगे ये देखते हैं। तो अट्ठा उन्नीस सौ सत्तासी को हम तोड़ेंगे, देखिए मान लीजिए हम तीन भागों में तोड़ लेते हैं इसको, ठीक है। तीन भाग में कैसे तोड़ेंगे, देखिए इसको हम कर देते हैं सोलह सौ, सोलह सौ कर दिए, ठीक है। और उसके बाद सोलह तीन सौ उन्नीस, तीन सौ कर दिए, ठीक है। फिर एट्टी सेवन कर दिए, इसको हमने तीन भागों में तोड़ लिया, ठीक है। अब क्या करना है, 1600 में कितने ऑड डेज होंगे उसको लिख लेंगे, तो जीरो होता है क्योंकि हमने कल बताया था, ठीक है। 400 के गुणांक में जितने भी आएंगे 400, 800, 1600, 1200, 2000, है ना, उसमें जीरो ऑड डेज होंगे। और 300 में कितना बताया था हमने, 300 में एक ऑड डेज बताया था, ठीक है। और प्लस कर देंगे 87, तो 87 में 87 ऑड डेज तो होंगे ही होंगे, और प्लस, ठीक है, 87 में जितने लीप वर्ष होंगे उसका ऐड हो जाएगा। तो 87 में कितने लीप वर्ष होंगे उसको हम 4 से डिवाइड करके निकाल लेंगे। तो 4 दूनी 8, कैंसिल हो गया 7, 4 एक कम 4, और बचा क्या यहाँ पे चार एकम चार हो गया तो सात तीन हो गया, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पे जो आया है वो उतने ऑड डेज और ऐड हो जाएंगे, क्यों? क्योंकि 21 लीप ईयर होंगे और लीप ईयर में क्या होता है, दो ऑड डेज होते हैं। तो एक तो हमने पहले लिख लिया, एक बचा तो 21 हम लिख देंगे एक्स्ट्रा, ठीक है, ये 21 ऐड हो जाएगा। और अब हम क्या करेंगे, देखिए 1600 में जीरो हो गया एक, अब इनको हम तीनों को ऐड कर देंगे तो देखिए क्या होता है, सात एक आठ एक नौ, ठीक, आठ और दो दस, मतलब हमारे पास कितने ऑड डेज आ गया, 109 आ गया, ठीक है, 109 ऑड डेज हमारे पास आ गया है, ठीक है। इसको चाहे तो हम तुरंत सात से डिवाइड करके फिर ऑड डेज निकाल लेंगे, लेकिन अभी हम इसकी बात कर लेते हैं, 5 जून 1988, तो 88 हमारा क्या है बताइए, लीप वर्ष है कि नहीं है, आइए कैसे पता करेंगे। तो लास्ट के टू डिजिट को देख लीजिए, लास्ट के टू टू डिजिट को वो क्या है, चार से डिवाइड हो रहा है, तो आप समझ जाइए कि ये आपका लीप वर्ष है। तो चार से देखिए, चार दूनी आठ, ये कट गया, चार दूनी आठ, मतलब आप देख लीजिए यहाँ पे पूरा पूरा कट रहा है। इसका मतलब क्या है, 1988 जो होगा वो लीप वर्ष होगा। और लीप वर्ष का हमने बताया था कि कैसे निकालेंगे। तो पहले हम देखते हैं, देखिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, उसके बाद जून। जून में कितने दिन हैं, पांच दिन है, तो इसको हम पूरा पूरा लिखेंगे, ठीक है, पांच दिन ऑड होंगे, ठीक है। इसको हम ऐड करेंगे। जनवरी में कितने ऑड डेज होते हैं, तीन होते हैं। फरवरी में जीरो होता है, लेकिन यदि लीप वर्ष की बात हो रही है तो एक होगा, ठीक है, तो एक हो जाएगा। और प्लस मार्च में, मार्च, जनवरी, फरवरी, मार्च में तीन होते हैं, अप्रैल में दो होते हैं, मई में तीन होते हैं, ठीक है, समझ गए। उसके बाद देखिए अब इसको हम जोड़ लेते हैं, तो जोड़िए तीन एक चार, चार तीन सात, सात दो नौ, नौ तीन बारह और बारह पाँच सत्रह, तो सत्रह हमारे पास आ गया, ठीक है। सत्रह क्या आ गया, सत्रह और डेज आ गया और, ठीक है। अब ये सत्रह हम एक सौ नौ में जोड़ देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक सौ नौ और प्लस सत्रह, इसको हम ऐड कर देते हैं, तो कितना बनेगा, नौ सात सोलह का छः और एक एक दो और एक, ठीक है, एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस हो गया हमारे पास। अब एक सौ छब्बीस को हम क्या करेंगे, सात से डिवाइड कर देंगे, एक सौ छब्बीस को सात से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास शेषफल क्या आएगा ये देख लेते हैं, ठीक है। तो एक सौ छब्बीस को हम यहाँ पे दिखा देते हैं आपको सात से डिवाइड करके, तो सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, तो सात एक कम सात होगा, पाँच बारह छप्पन हो गया, सातों अट्ठे छप्पन, सातों अट्ठे छप्पन, ये देखिए पूरा पूरा कट रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अट्ठारह बार में जाएगा और जीरो ऑड डेज होगा, जीरो, तो जीरो ऑड डेज हो जाएगा, ठीक है। कितने बचेंगे, जीरो। तो जीरो किसका होता है ये आप जानिए। तो जीरो किसका होता है, रविवार का, ठीक है। रविवार का जो होता है वो जीरो होता है, ठीक है। एक होता है आपका, एक होता है सोमवार, दो होता है मंगलवार, तीन होता है बुधवार, ठीक है, फिर चार होता है गुरुवार, पांच होता है शुक्रवार, छह होता है शनिवार, और उसके बाद सात होता नहीं है क्योंकि जो सात पूरा पूरा कट जाएगा तो जीरो हो जाएगा, तो हमारा वो जीरो जो होता है वो रविवार होता है। समझ में आ गया? तो रविवार यहाँ पे आंसर होगा रविवार। तो यहाँ पे देखिए हमको क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया था कि 5 जून 1988 को कौन सा दिन था। यदि हमको हिंट में कुछ नहीं दिया तो हम देखिए कितनी आसानी से इसको हम निकाल लिए कि हाँ 5 जून 1988 को हमारा रविवार था, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। अब एक चीज आपको और याद रखना है, क्या याद रखना है कि कोई भी वर्ष हो, ठीक है, यदि वह साधारण वर्ष है, लीप वर्ष की बात मैं नहीं कर रहा हूं, साधारण वर्ष, तो उसका जो होगा, ठीक है, वो जिस दिन से स्टार्ट होगा, मतलब 1 जनवरी जो उसका होगा वही उसका 31 दिसंबर होगा। ये पॉइंट आपको याद रखना है। मतलब कहने का हमारा ये है कि यदि कोई साधारण वर्ष में यदि 1 जनवरी को मान लीजिए सोमवार है तो 31 दिसंबर को भी सोमवार ही होगा। 1 जनवरी को मंगलवार है तो 31 दिसंबर को मंगलवार होगा, ठीक है। लेकिन लीप वर्ष में नहीं होगा। लीप वर्ष में क्या होगा, एक अगला दिन होगा नेक्स्ट, क्योंकि दो एक दिन बढ़ जाएगा उसमें, ठीक है। तो यदि हमारा लीप वर्ष की बात हो रही है 1 जनवरी को सोमवार, तो 31 दिसंबर को हमारा मंगलवार हो जाएगा। लीप वर्ष की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, दिमाग में रखना है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है क्वेश्चन में पूछ लेता है कि 1 जनवरी को सोमवार था तो 31 दिसंबर को कौन सा दिन होगा, तो उसी वर्ष की बात हो रही है तो तुरंत हम लगा देंगे वही जो दिया है सोमवार, तो वही आंसर हम लगा के आगे बढ़ेंगे, ना कि हमको कोई सॉल्व करने की जरूरत होगी, ठीक। तो यहाँ पे आपको हमें दिखाना था, ठीक है, ये वाला देख लीजिए और एक पॉइंट ये वाला जो है इस पॉइंट को आप जरूर दिमाग में बैठाए रहिए स्टार करके, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
अब इस प्रश्न को आप देखिए और बताइए कि इसमें क्या होगा, ठीक है, बताइए। यदि मास की 9 तारीख रविवार के पहले वाले दिन पड़ती हो तो मास की 1 तारीख किस दिन पड़ेगी, बताइए। यदि 9 तारीख जो है, देखिए क्वेश्चन को समझिए, ऑप्शन दिया है शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, ठीक है। हमें रविवार के पहले वाले दिन पड़ती हो, मतलब यदि कह रहा है क्वेश्चन 9 तारीख जो है, 9 तारीख, ठीक है, 9 तारीख जो है, तो ये 10 तारीख को रविवार था, ठीक है। इसका कहने का मतलब है, देखिए यहाँ पे रविवार हो जाएगा। यदि मास की 9 तारीख रविवार के पहले वाले दिन पड़ती हो तो रविवार के पहले दिन क्या होगा हमारा, शनिवार हो जाएगा। यही तो कह रहा है। देखिए क्वेश्चन देखिए समझिए, यदि महीने की 9 तारीख, ठीक है, 9 तारीख रविवार के पहले वाले दिन पड़ती है तो रविवार का पहले क्या होगा हमारा, शनिवार हो जाएगा, ठीक। अब शनिवार हो गया तो हमें क्या कह रहा है, पहले दिन पड़ती हो तो मास की 1 तारीख किस दिन पड़ेगी। यदि यहाँ पे 7, देखिए शनिवार है 9 तारीख को, तो इसमें से हम 7 घटा देंगे, तो 7 घटा देंगे तो क्या बचेगा हमारा, 2, 9 में से 7 गया 2, तो मतलब 2 तारीख को भी शनिवार रहा होगा, ठीक है। जब 2 को शनिवार होगा तो 1 को कौन सा होगा यहाँ पे, शुक्रवार, ठीक है। 1 को क्या पड़ेगा, शुक्रवार पड़ेगा। आप ऐसे भी जोड़ सकते हैं, या देखिए मान लीजिए 9 तारीख को हमारा क्या था, शनिवार था, ठीक है। तो यहां से देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये हम कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे शनिवार हो गया, ठीक। शनिवार के बाद शुक्रवार, शुक्रवार के बाद बुध, गुरुवार, गुरुवार के बाद बुधवार, बुधवार के बाद आपका मंगलवार, सोमवार, फिर शनिवार, सोमवार के बाद रविवार, फिर रविवार के बाद शनिवार, फिर शुक्रवार। मतलब ऐसे हम करेंगे तो भी हमारा आ जाएगा। लेकिन हम यहाँ से देखते हैं, पहले 7 घटा देंगे इसमें, तो जो डेट होता है, जैसे 1 तारीख को सोमवार है तो 8 7 दिन जोड़ देंगे उसमें, आठ, 8 तारीख को भी एक ये सोमवार हो जाएगा, फिर 8 और 7 15 तारीख को भी आपको मैं कल बताया भी था, ठीक है। तो वैसे इसमें 9 में से 7 घटा देंगे तो 2 तारीख को भी शनिवार होगा और 1 तारीख को हमारा शुक्रवार हो जाएगा। तो यहाँ पे जो पूछ रहा है महीने की 1 तारीख किस दिन पड़ेगी, तो 1 तारीख को क्या पड़ेगा, शुक्रवार पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर यहाँ पे शुक्रवार होगा। समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। इस प्रश्न को देखिए, एसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा 2000 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो इसमें देखते हैं क्या है। अनिल किसी स्थान पर शुक्रवार को पहुंचा, चलिए ठीक है, उसे पता चला कि वह नियत दिन से तीन दिन पहले आ गया है, ठीक है, नियत दिन से तीन दिन पहले आ गया है। यदि वह वहां आने वाले रविवार को पहुंचता, चलिए ठीक है, आने वाले रविवार को पहुंचता, तो वह कितने दिन बाद या पहले पहुंचता, कितने दिन पहले या बाद पहुंचता। तो ऑप्शन देखिए, एक दिन पहले, एक दिन बाद, दो दिन बाद, दो दिन पहले, ठीक है। तो हमें कैसे निकालना है, तो पहले तो देखिए अनिल जो है शुक्रवार को पहुंचा। अनिल किस दिन पहुंचा? शुक्रवार को पहुंचा, ठीक है, शुक्रवार को, ठीक है, पहुंचा। चलिए ठीक है, अनिल के पहुंचने का दिन जो है वो शुक्रवार हो गया, ठीक। चलिए शुक्रवार को पहुंच गया अनिल। अब ये क्या कह रहा है, अनिल जो है शुक्रवार को पहुंचा, उसे पता चला कि वह नियत दिन से तीन दिन पहले आ गया। तो नियत दिन क्या थी, प्लस तीन दिन इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है, तीन दिन ऐड कर देंगे तो नियत दिन आ जाएगा। तो शुक्रवार से तीन दिन ऐड करेंगे मतलब एक दो तीन, तो शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, तो यहाँ पे नियत दिन जो होगा वो सोमवार हो जाएगा, ठीक है। हमारे पास नियत दिन कौन सा आ गया, सोमवार आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सोमवार आ गया, लेकिन क्या कह रहा है, सोमवार आ गया ना, तो अब क्या कह रहा है, यदि वहां वह वहां आने वाले रविवार को पहुंचता, मतलब ये सोमवार को नियत तारीख थी, ठीक है, नियत नियत जो है सोमवार को था, ठीक है, लेकिन कह रहा है कि यदि वो रविवार को पहुंचता, रविवार को पहुंचता, यदि अनिल रविवार को पहुंचता तो वह कितने दिन बाद या पहले पहुंचता, और नियत दिन कौन सा है, सोमवार है। सोमवार क्या है, हमारा नियत दिन है। तो जब सोमवार नियत दिन है तो उससे एक दिन पहले हमारा जो होगा वो रविवार होगा, जो कि हमें दिख रहा है, ठीक है। तो हमारा आंसर इसमें क्या हो जाएगा, एक दिन पहले। तो एक दिन पहले हमारा कौन सा आंसर होगा, ऑप्शन ए। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो होगा एक दिन पहले वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आ रहा है तो एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूं, ठीक है। इसमें कह क्या रहा है, अनिल किसी स्थान पर शुक्रवार को पहुंचा, मान लीजिए शुक्रवार को पहुंचा, उसे पता चला कि वह नियत दिन से तीन दिन पहले आ गया है। तो नियत दिन हमको निकालने के लिए इसमें तीन दिन ऐड कर देंगे, ठीक है। तो तीन दिन ऐड करेंगे तो हमारा आ जाएगा सोमवार, ठीक। तो नियत दिन हमारा सोमवार आ गया। यदि वह वहां आने वाले रविवार को पहुंचता, रविवार को पहुंचता और नियत दिन हमारा सोमवार है, तो सोमवार से रविवार एक दिन पहले, तो एक दिन पहले हमारा आंसर हो जाएगा एक दिन पहले का, ठीक है। समझ में आ गया। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
आइए इस प्रश्न को देखते हैं। यदि, ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है यदि बीते कल से पहले वाला दिन रविवार था, ठीक है, रविवार था, तो आने वाले कल से अगले दिन से तीसरे दिन कौन सा दिन होगा? ये देखिए क्या है, एसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा 2010 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए इसको करने के लिए हम क्या करते हैं, पहले तो हम देखिए यदि बीते कल से पहले वाला दिन रविवार था, ठीक है, तो यदि हम आज से लेते हैं, ये आज है, ठीक है, ये क्या है आज, ये टुडे है, ठीक है, आज है, तो बीता हुआ कल, कल हो गया, ठीक है। यदि बीते कल से पहले वाला दिन, ये बीता हुआ कल है और इससे पहले वाला दिन जो है वो रविवार है, मान लो ये रविवार है, ठीक है, ये रविवार हो गया, तो आने वाले कल से, अब ये आज हो गया, आने वाला कल ये कल हो गया, ठीक है, आने वाले कल से अगले दिन, आने वाले कल से अगले दिन, तो आने वाला कल ये हो गया और उससे अगला दिन ये हो जाएगा, ठीक है, अगले दिन से तीसरे दिन, अब इस ये अगला दिन हो गया, से तीसरा दिन मतलब एक दो तीन, तो कौन सा दिन होगा ये कह रहा है। तो यदि ये रविवार है तो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, तो फिर हमारा आने वाला तीसरा दिन कौन सा होगा, रविवार ही होगा। क्या होगा आंसर इसमें, रविवार ही हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। ये देखिए कैसे होगा, ठीक है। अब आप देखिए इसमें कि क्या कह रहा है, क्वेश्चन को एक बार देखिए और आंसर दीजिए, ठीक है। यदि बी, हम देखिए पहले आज से चलेंगे, आज, ठीक है। यदि बीते कल से पहले वाला दिन रविवार था, बीते हुए कल से पहले वाला दिन रविवार था, चलिए ठीक है, तो आने वाले कल, तो आने वाला कल ये हो जाएगा, से अगले दिन से अगला दिन ये हो जाएगा, से तीसरे दिन, तो अगले दिन से तीसरा दिन, तो अगला दिन ये हो गया, तीसरा दिन एक दो तीन, तो अब जोड़ लेते हैं। तो रविवार से देखिए स्टार्ट करते हैं, रविवार, सोमवार, मंगलवार आज हो जाएगा, बुधवार, शुक्रवार, बुधवार के बाद गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, तो हमारा आंसर जो होगा वो रविवार हो जाएगा, ऑप्शन ए। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो होगा वो रविवार होगा। समझ में आ गया होगा आपको। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। इस प्रश्न को देखिए, यदि आगामी परसों रविवार है तो आगामी कल के दिन गत परसों का कौन सा वार होगा? तो कौन सा वार होगा ये हमें निकालना है। तो हमें क्या कह रहा है, देखिए आगामी परसों, यदि आगामी परसों रविवार है, आगामी माने आने वाला, ठीक है, यदि आज है, मान लीजिए ये आज हो गया, ठीक है, आज, ये हमारा आज हो गया, तो आगामी परसों, आगामी परसों रविवार है, मतलब ये आज हो गया, ये कल हो गया, ये परसों हो गया, ठीक है, रविवार हो गया, ये रविवार हो गया। तो आगामी कल के दिन, आगामी कल, तो फिर आगामी कल के दिन गत परसों का कौन सा वार होगा, तो आगामी ये हो जाएगा, तो आगामी कल के दिन गत परसों, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, ठीक है, क्या कह रहा है, आगामी परसों रविवार है, तो आज जो है हमारा ये हो जाएगा टुडे, ठीक है, आज आने वाला मतलब आगामी मतलब आने वाला दिन जो है रविवार है, तो आगामी परसों मतलब एक दिन छोड़ के, तो कल परसों जो होगा वो रविवार होगा, होगा कि नहीं होगा। तो आगामी कल के दिन, तो आगामी जो होगा, ठीक है, ये आज हो गया, आगामी कल के दिन, ठीक है, तो आगामी ये हो गया, और कल क्या होगा हमारा, आगामी मतलब आने वाला जो कल होगा वो क्या होगा, शनिवार होगा, शनिवार, शनिवार हो जाएगा। आगामी कल क्या हो जाएगा, शनिवार, आज से हम जोड़ेंगे तो आगामी कल क्या हो जाएगा, शनिवार हो जाएगा। के दिन गत परसों मतलब बीता हुआ परसों क्या होगा, तो शनिवार है ये, परसों मतलब एक दिन छोड़ के, तो यदि ये शनिवार है तो ये शुक्रवार होगा, टुडे क्या होगा, शुक्रवार होगा, और ये हो जाएगा हमारा बृहस्पतिवार, ठीक है, तो ये शुक्रवार हो जाएगा हमारा, शुक्रवार, और ये हो जाएगा बृहस्पतिवार, ठीक है, तो ये आपका बृहस्पतिवार होगा। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा आपका, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा। देखिए समझिए इस क्वेश्चन को, ठीक है, ये आपका एसएससी 2010 में आया हुआ प्रश्न है। कह रहा है यदि आगामी परसों रविवार है तो आज से ही हम जोड़ेंगे, तो आगामी परसों मतलब आने वाला परसों जो है रविवार है, ठीक है, तो आगामी कल के दिन, आगामी कल मतलब कल, कल होगा शनिवार, ठीक है, के दिन गत परसों जो बीता हुआ परसों है, मतलब आज और कल जो बीत गया, ठीक है, तो परसों कौन सा दिन होगा, तो कौन सा दिन होगा, वो बृहस्पतिवार होगा, ठीक है, तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो बृहस्पतिवार सही उत्तर होगा। समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। ये प्रश्न देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ पे आप देखिए क्या कह रहा है, यदि जान ने अपना विजय दिवस, ठीक है, विजय दिवस मंगलवार 5 जनवरी 1965 को मनाया तो वह अपना विजय दिवस उसी दिन कब मनाएगा, ठीक है, तो ये 1965 को मनाया है, तो हम इसमें क्या ध्यान देंगे, तो पहले देखिए, और 5 जनवरी को ही वो कह रहा है कि फिर वो उसी दिन मनाना चाह रहा है, तो किस सन को फिर 5 जनवरी को आपका मंगलवार आएगा, तो ये पूछ रहा है, ठीक है। तो 1965 से देखिए हम निकालेंगे, 1965 है ये, तो 1965 क्या है हमारा लीप वर्ष है, तो नहीं है, क्यों, क्योंकि देखिए ये चार से पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारा लीप ईयर नहीं होगा। तो जब लीप ईयर नहीं होगा तो हमारा यहाँ पे कितने ऑड डेज होगा, एक हो जाएगा, ठीक है। अब हम और पैंसठ के बाद छाछठ, छाछठ में कितने वर्ष का होगा लीप ईयर बताइए, तो छाछठ में हमारा कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे छाछठ यदि हम कर दें देखिए सिक्सटी सिक्स, तो चार से कटेगा, चार एक कम चार और चार छंग चौबीस, तो चार छंग चौबीस होता है, ठीक है, तो ये भी नहीं कटेगा, तो हमारा प्लस वन हो जाएगा। फिर पैंसठ छाछठ हो गया, फिर सड़सठ में भी हमारा नहीं कटेगा तो प्लस वन हो जाएगा। सड़सठ के बाद अड़सठ, अड़सठ कट जाएगा, क्यों, क्योंकि देखिए चार सते अट्ठाईस, तो यहाँ पे दो दिन बढ़ेगा, क्यों, क्योंकि लीप ईयर में कितने दिन ऑड होते हैं, दो दिन होते हैं, ठीक है। तो हमारा देखिए अभी चार साल हुआ, पैंसठ के बाद छाछठ, सड़सठ, अड़सठ, अड़सठ हो गया, ठीक है। अड़सठ के बाद देखिए उनहत्तर, उनहत्तर में हम क्या करेंगे, एक ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा देखिए सिक्सटी नाइन तक का निकल के आ गया, ठीक है, सिक्सटी नाइन का हो गया हमारा। उसके बाद देखते हैं सिक्सटी नाइन हो गया, उसके बाद आप फिर प्लस वन हो जाएगा, फिर प्लस वन हो जाएगा, क्यों, क्योंकि फिर लीप वर्ष नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए कितने दिन हो गए, एक दो तीन, तीन दो पाँच, एक छः और एक सात, सात मतलब ये पूरा पूरा कट जाएगा, ठीक है। तो जो दिन यहाँ होगा वही दिन यहाँ होगा, तो देखते हैं कौन सा होगा। तो पैंसठ के बाद छाछठ, सड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर, इकहत्तर, मतलब उन्नीस सौ इकहत्तर का जो दिन होगा पांच जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को वही दिन पड़ेगा, ठीक है, पांच जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर, ऑप्शन बी जो होगा हमारा सही उत्तर हो जाएगा। कैसे होगा ये एक बार मैं आपको फिर से समझाए दे रहा हूं, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है, पांच जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को यदि मंगलवार है, चलिए ठीक है, पांच जनवरी उन्नीस सौ मंगल, तो वही दिन पांच जनवरी को किस साल में होगा। तो हमें देखिए लीप ऑड डे यदि जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो हमारा उसी साल को पूरा होगा। तो देखिए उन्नीस सौ इकहत्तर जब हम कर देंगे, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पैंसठ के बाद छाछठ, पैंसठ में हमारा देखिए एक को एक दिन बढ़ेगा, अगले साल में छाछठ हो जाएगा, छाछठ में एक दिन हो गया, फिर सड़सठ, फिर अड़सठ में देखिए दो दिन बढ़ गया, तो पैंसठ में एक दिन बढ़ रहा है, छाछठ में एक दिन बढ़ रहा है, सड़सठ में एक दिन बढ़ रहा है, अड़सठ में दो दिन बढ़ रहा है, फिर उनहत्तर में एक दिन बढ़ रहा है, फिर सत्तर में, इकहत्तर में एक दिन बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, देखिए पैंसठ के बाद छाछठ, सड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर, इकहत्तर, तो पांच जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हमारा क्या होगा, मंगलवार होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं बस इतना ही, ठीक है। आइए हम आपको होमवर्क दे देते हैं और उसको आप क्वेश्चन जो है आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा, ठीक है।
इस प्रश्न को देखिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। सातवां प्रश्न, वर्ष 2003 में कुछ महीने के 31 दिन है, कुछ महीनों के 31 दिन है, ठीक है। तो 28 दिन कितने महीनों में है? ठीक है, 28 दिन कितने महीनों में है? तो ऑप्शन ए हर दूसरा महीना, ऑप्शन बी 6 महीना, ऑप्शन सी 1 महीना, ऑप्शन डी 12 महीना। देखिए ये किसमें आया है, एसएससी में स्नातक स्तरीय परीक्षा 2012 का ये प्रश्न है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। इस प्रश्न को देखिए, गत कल से पहले दिन में पहला दिन शनिवार से 3 दिन बाद है, ठीक है। मतलब गत कल से पहले दिन में पहला दिन शनिवार से 3 दिन बाद है। आज कौन सा दिन है? ऑप्शन ए बृहस्पतिवार, ऑप्शन बी शुक्रवार, ऑप्शन सी मंगलवार, ऑप्शन डी बुधवार। ये भी देखिए एसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा 2012 का ये प्रश्न है, ठीक है। इसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न जो है, किसी दर्पण में घड़ी को देखने पर उसमें समय सवा तीन बजे है ऐसा मालूम पड़ता है, तो सही समय क्या होगा? ठीक है, सही समय क्या होगा बताइए। ऑप्शन ए सवा तीन बजे, ऑप्शन बी नौ बजे, ऑप्शन सी सवा नौ बजे, ऑप्शन डी पौने नौ बजे, ठीक है। ये भी देखिए प्रश्न एसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा 2012 का ये प्रश्न है, ठीक है। आप इन सारे प्रश्नों को कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, ठीक है। और हम अब अगला चैप्टर लेके आएंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस दोस्तों इतना ही। यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। और हमें प्रोत्साहन करिए, ठीक है, लाइक जरूर करिए हमारे वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए, ठीक है। इससे हमको मोटिवेशन मिलता है, ठीक है दोस्तों। तो बस आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय Bharat। Thank you friends for watching my video.